हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल educated भारत में। दोस्तों आज हम इस वीडियो में world history के टॉप 100 वन लाइनर क्वेश्चंस देखने वाले हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके अपकमिंग exams के लिए। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिए। दोस्तों देखिए, जो हम world history के क्वेश्चंस कर रहे हैं तो मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि आप world history में और कौन से टॉपिक्स चाहते हैं। प्लीज़ आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए कि आप टॉपिक वाइज एमसीक्यूज चाहते हैं या फिर आप One liner क्वेश्चंस चाहते हैं, क्योंकि आप एक बार मुझे क्लियर कर देंगे। वैसे आप देखेंगे कि इस चैनल पर सबसे ज़्यादा world history के वीडियो हैं। हर एक टॉपिक मैंने ऑलरेडी यहाँ पर दे रखा है आपको। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में world history ओपन करके देख लीजिए, आपको लगभग सभी क्वेश्चंस मिल जाएंगे। लेकिन अगर आपको लगता है कि और भी टॉपिक्स हैं जिस पर मैंने वीडियो नहीं बनाए हैं तो आप मुझे वो टॉपिक्स कमेंट करके दे दीजिए, मैं उस पर आपको वीडियो जल्दी से जल्दी देने की कोशिश करूंगी। और मुझे फॉर्मेट भी बता दीजिए कि आपको One liner में चाहिए है या एमसीक्यूज़ में चाहिए है, तो मैं उसी तरीके से आपको वीडियो बनाकर दे दूंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसके काल को रोम का स्वर्ण युग कहा जाता था? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑगस्टस सीजर। ठीक है, ऑगस्टस सीजर का जो समय था, जो काल था, उसे रोम का स्वर्ण युग कहा जाता था। एज़टेक सभ्यता किस देश से उत्पन्न हुई थी? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा मैक्सिको। एज़टेक सभ्यता मैक्सिको से उत्पन्न हुई थी। मैराथन का युद्ध कब और किसके मध्य लड़ा गया? तो मैराथन का युद्ध 490 ईसा पूर्व में एथेंस और ईरानी साम्राज्य के मध्य लड़ा गया, जिसमें एथेंस की जीत हुई थी। पेलोपोनिशियन युद्ध कब और किसके मध्य हुआ? ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है। करेक्ट आंसर हो जाएगा 431 ईसा पूर्व से 404 ईसा पूर्व तक एथेंस व स्पार्टी के मध्य पेलोपोनिशियन युद्ध हुआ था। भूगोल के किस यूनानी यूनानी विद्वान ने पृथ्वी की परिधि की गणना करी थी? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा एरिस्टोथिनीज। आपको याद रखना है एरिस्टोथिनीज का नाम, जो वो यूनानी विद्वान थे, यहाँ पे यूनानी हो जाएगा, वो यूनानी विद्वान थे जिन्होंने पृथ्वी की परिधि की गणना की थी। यूनानी दुखांत नाटक प्रोमीथियस बाउंड के लेखक कौन थे? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा एसिलस, जो एक दुखांत नाटक है प्रोमीथियस बाउंड, उसके लेखक थे। ये पूछा गया क्वेश्चन है, आपको ये याद रखना है। यूनान के सर्वश्रेष्ठ सुखांत नाटक का नाम क्या है? तो एरिस्टोफेनिस, ये यूनान के सबसे सुखांत नाटक का नाम था। यूनान के कौन कौन से महाकाव्यों की गणना संसार के श्रेष्ठ महाकाव्यों में होती है? तो करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा इलियड और ओडिसी। ठीक है, ये दोनों ही महाकाव्य का नाम याद रखना है क्योंकि ये बहुत ही श्रेष्ठ महाकाव्य में गिने जाते हैं। विश्व प्रसिद्ध ग्रंथ इलियड और ओडिसी के रचनाकार कौन थे? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा होमर। ये आपको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे याद रखिएगा। प्लेटो द्वारा लिखित पुस्तक का नाम क्या है? ये भी पूछा गया है। करेक्ट आंसर हो जाएगा रिपब्लिक, प्लेटो द्वारा लिखित पुस्तक का नाम है। रोम नगर की स्थापना कब और कहाँ हुई थी? तो रोम नगर की स्थापना 1000 ईसा पूर्व ताइबर नदी के दक्षिण में लेटियम नामक जिले में हुई थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। प्यूनिक युद्ध कब और किसके मध्य लड़ा गया? तो प्यूनिक युद्ध कारियेज और रोम वासियों के मध्य दो ईसा पूर्व से 146 ईसा पूर्व के मध्य तक लड़ा गया। चीनी इतिहास में किस राजवंश को स्वर्ण युग माना जाता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा तांग राजवंश को चीनी राजवंश में स्वर्ण युग के रूप में जाना जाता है। थाईलैंड के किस राजा ने यूरोपीय उपनिवेश के दौरान थाईलैंड को जीवित रखने में योगदान दिया? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा राजा चुलालोंगकोन। इनका नाम आपको याद रखना है, थोड़ा अजीब सा नाम है, बट पूछा जाता है एग्जाम में, इसलिए हमें याद तो रखना ही पड़ेगा। बिजांटीन इतिहास की सबसे शक्तिशाली महिला कौन थी? तो वो थी महारानी थियोडोरा। बिजांटीन इतिहास की सबसे शक्तिशाली महिला महारानी थियोडोरा। बर्लिन की दीवार कब हटाई गई? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा 1989 में बर्लिन की दीवार हटाई गई। प्रसिद्ध I have a dream भाषण किसने दिया? बहुत पूछा जाता है ये क्वेश्चन। तो ये मार्टिन लूथर किंग जूनियर के द्वारा दिया गया भाषण था, आई हैव अ ड्रीम. चीन के चार महान आविष्कारक कौन से थे? आविष्कार कौन से थे? तो यहाँ पर देखिए paper making, compass, gun powder, printing, ये सभी चीन के चार महान आविष्कार हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछे जाते हैं। विश्व की सबसे पुरानी सभ्यता कौन सी थी? करेक्ट आंसर हो जाएगा मेसोपोटामिया, ये विश्व की सबसे पुरानी सभ्यता थी। ईरान का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो देखिए नादिर शाह को ईरान के नेपोलियन के रूप में जाना जाता है। चीन में अंतिम राजवंश कौन सा था? बहुत पूछा जाने वाला क्वेश्चन। करेक्ट आंसर हो जाएगा किंग राजवंश चीन का अंतिम राजवंश था। वैज्ञानिक समाजवाद के संस्थापक के रूप में किसे जाना जाता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा कार्ल मार्क्स को वैज्ञानिक समाजवाद के संस्थापक के रूप में जाना जाता है। जॉन ऑफ आर्क का गृह देश कौन सा था? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रांस। किस आयोजन के दौरान कोरिया दो राष्ट्रों में विभाजित हो गया था? तो देखिए द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान कोरिया दो राष्ट्रों में विभाजित हो गया था। मिस्र में ग्रेट पिरामिड का दूसरा नाम क्या है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा गीजा। गीजा जो है ये मिस्र का जो ग्रेट पिरामिड है उसका नाम है, जिसे हम गीजा के पिरामिड के नाम से भी जानते हैं। जूलियस सीजर का जन्म किस शहर में हुआ था? करेक्ट आंसर हो जाएगा रोम में जूलियस सीजर का जन्म हुआ था। सुकरात की मृत्यु किसके द्वारा चित्रित की गई थी? तो करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा जैक्स लुई डेविड के द्वारा सुकरात की मृत्यु चित्रित की गई थी।
कम्युनिस्ट पार्टी के संस्थापक कौन थे? तो देखिए लेनिन कम्युनिस्ट पार्टी के संस्थापक थे। मिस्र की सभ्यता के अधिकांश पिरामिड किस नगर में स्थित है? ये बहुत पूछा जाता है। तो नैनफिस नगर में मिस्र की सभ्यता के अधिकांश पिरामिड स्थित हैं। चीन की प्राचीन सभ्यता का विकास कब हुआ था? तो लगभग 2500 ईसा पूर्व चीन की प्राचीन सभ्यता का विकास हुआ था। किस सभ्यता में सुमेर, बेबीलोन और असीरिया के सम्मिलित क्षेत्र आते हैं? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा मेसोपोटामिया की सभ्यता में सुमेर, बेबीलोन और असीरिया के सम्मिलित क्षेत्र आते हैं। मेसोपोटामिया की सभ्यता का प्रारंभिक विस्तार था यूफ्रेटस और टिग्रिस नदी के आसपास का क्षेत्र, ये मेसोपोटामिया की सभ्यता का प्रारंभिक विस्तार था। कुम्हार के चाक का सर्वप्रथम प्रयोग किस सभ्यता के लोगों द्वारा किया गया? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा मेसोपोटामिया की सभ्यता के लोगों के द्वारा कुम्हार के चाक का प्रयोग सर्वप्रथम किया गया था। प्राचीन काल में मिस्र के एकीकरण का श्रेय किस राजा को जाता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा राजा मिनीस को मिस्र के एकीकरण का श्रेय दिया जाता है। मिस्र के शासक को प्रशासनिक कार्यों में सलाह देने के लिए कौन सी परिषद का गठन किया जाता था? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सारू नाम की परिषद का गठन किया जाता था प्रशासनिक कार्यों में शासक को सलाह देने के लिए। मिस्र की कौन सी रानी चित्रकला में निपुण थी? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा रानी हेपसेपसूत, जो चित्रकला में निपुण थी। मिस्र की प्राचीन चित्राक्षर लिपि है, तो करेक्ट आंसर है हाइरोग्राफिक हाइरोग्राफिक लिपि, ये मिस्र की प्राचीन चित्राक्षर लिपि है। किस फ्रांसीसी विद्वान ने मिस्र की लिपि के समस्त अक्षरों को पढ़ने में सफलता प्राप्त की? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा शामपोलियो ने। ठीक है, आपको याद रखना है किसने? शामपोलियो ने। किस शासक की बेबीलोनियन साम्राज्य का निर्माता, किस शासक को बेबीलोनियन साम्राज्य का निर्माता कहा जाता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हम्बुराबी को बेबीलोनियन साम्राज्य का निर्माता कहा जाता है। बेबीलोनिया की सबसे महत्वपूर्ण देन क्या है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हम्मी, हम्मुराबी द्वारा निर्मित विधि संहिता, ये बेबीलोनिया की मह, सबसे महत्वपूर्ण देन है। हम्मुराबी की विधि संहिता की भाषा कौन सी है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सेमेटिक भाषा। कौन सी भाषा है? सेमेटिक भाषा। हम्मुराबी का दंड विषयक सिद्धांत क्या था? तो जैसे को तैसा और खून का बदला खून, यह हम्मुराबी का दंड विषयक सिद्धांत था। बेबीलोनिया समाज कितने वर्गों में विभक्त था? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा तीन वर्गों में, अबिलम, मस्केनम और अर्दू, ये तीन भागों में विभक्त था बेबीलोनिया समाज। बेबीलोन की सभ्यता में दास वर्ग को किस नाम से जाना जाता था? तो अर्दू के नाम से दास वर्ग को जाना जाता था। बेबीलोनियन सम, समाज की राष्ट्रीय आय का प्रमुख स्रोत क्या था? तो कृषि इसकी प्रमुख राष्ट्रीय आय का प्रमुख स्रोत था।
विश्व का प्रथम महाकाव्य कौन सा था? करेक्ट आंसर हो जाएगा गिलगमेश, ये विश्व का प्रथम महाकाव्य था। बेबीलोनिया के निवासियों की सर्वाधिक रुचि किस क्षेत्र में थी? तो करेक्ट आंसर होगा ज्योतिषी के क्षेत्र में बेबीलोनिया के निवासियों की बहुत ज़्यादा रुचि थी। प्राचीन चीन की सभ्यता कौन सी नदी घाटी में स्थित है? तो हांगहो नदी घाटी में स्थित है चीन की सभ्यता। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है। चीनी कलाकार किस धातु की वस्तुएं बनाने में दक्ष थे? तो ये कांस्य की बनी वस्तुएं बनाने में दक्ष हुआ करते थे। चीन में विद्वानों के वर्ग को किस नाम से जाना जाता था? तो मंदारिन के नाम से जाना जाता था चीन में विद्वानों के वर्ग को। चीन सभ्यता के प्रमुख देवी देवता थे तो आकाश जो यंग के नाम से जाने जाते थे और पृथ्वी जो यिंग के नाम से जानी जाती थी, ये दोनों ही आपको याद रखना है। चीन के प्रमुख दार्शनिक हैं तो कन्फ्यूशियस, लाओत्से, मौत और मेशियस, ये सभी चीन के प्रमुख दार्शनिक रहे हैं। कन्फ्यूशियस का जन्म कब और कहाँ हुआ? तो कन्फ्यूशियस का जन्म चीन के लू प्रांत के एक उच्च वर्गीय परिवार में पाँच सौ इक्यावन ईसा पूर्व में हुआ था। कन्फ्यूशियस की दो पुस्तकें कौन सी है? तो देखिए ई चिंग और शी चिंग, ये दोनों ही कन्फ्यूशियस की दो पुस्तकें हैं। लाओत्से का जन्म कब और कहाँ हुआ? तो लाओत्से का जन्म चीन में 604 ईसा पूर्व होनान प्रांत के एक निर्धन परिवार में हुआ था। ताओवाद क्या है? तो चीन के प्रसिद्ध दार्शनिक लाओत्से की विचारधारा ताओवाद कहलाती थी। ताओवाद के बारे में पूछा जाता है, आपको ये याद रखना है। यूनान की सभ्यता के प्रमुख देवी देवता हैं तो देखिए जीयस जो आकाश के देवता थे, पोसाइडन जो समुद्र का देवता था, अपोलो जो सूर्य देवता थे और एथीना जो विजय की देवी थी। तो ये सभी यूनानी देवता हुआ करते थे। यूनान की सभ्यता के प्रमुख नगर राज्य कौन-कौन से थे? तो एथेंस और स्पार्टा, ये दोनों ही यूनान की सभ्यता के प्रमुख नगर हुआ करते थे। यूरोपीय सभ्यता का उद्गम किसको माना जाता है? तो यूनान की सभ्यता को यूरोपीय सभ्यता का उद्गम माना जाता है। क्रीट की सभ्यता प्राचीन यूनान की सभ्यता की जननी कही जाती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा गया क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। प्राचीन रोम की सभ्यता का प्रारंभिक विकास किस देश में हुआ था? तो ये इटली में हुआ था, आपको ये याद रखना है। रोम शहर की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो रोमुलस और रेमस के द्वारा रोम शहर की स्थापना की गई थी। किस प्राचीन सभ्यता का स्थान रोम की सभ्यता ने लिया? तो यूनान की सभ्यता का स्थान रोम की सभ्यता ने ले लिया था। बर्बरियन पद के प्रयोग के बारे में है, यह ग्रीक ग्रीक शब्द बर्बरास से लिया है, जिसका अर्थ है नॉन ग्रीक। रोमन लोग इस पद का प्रयोग जर्मन जनजातियां, गॉल्स और हूर्णों के लिए करते थे। तो यही है बर्बरियन जिसका नाम आपको याद रखना है। शीशे का प्रयोग सर्वप्रथम कहाँ हुआ था? तो मेसोपोटामिया में शीशे का प्रयोग सबसे पहले किया गया था। विश्व के इतिहास में वह पहली सभ्यता कौन सी थी जिसमें शिक्षा व प्रतियोगी परीक्षा के आधार पर सरकारी कर्मचारी के चयन की प्रणाली थी? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा चीन की सभ्यता में ऐसा हुआ था। चीन की सभ्यता में पाँच लाख वर्ष पूर्व से मनुष्य को क्या कहा गया? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा पैकिंग मैन। पैकिंग मैन कहा गया था मनुष्यों को। आरमाइक लिपि का प्रयोग किस एक प्राचीन सभ्यता में किया जाता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा अर्मियन। आर्मियन के लिए अरमाइक लिपि का प्रयोग किया जाता है। कौन सी सभ्यता अपनी स्थापत्य विशेषकर नहराबदार द्वार तथा लोहे के प्रयोग के लिए प्रसिद्ध थी? तो ये सभ्यता है हिट्टी सभ्यता। आपको याद रखना है क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा गया है। खुशखती संबंधित है। खुशखती किससे संबंधित है? तो अरबी में लिखावट की एक शैली है जिसे खुशखती के नाम से जाना जाता है। अरब कला किससे प्रभावित थी? तो ये बाइजेंटाइन और ईरान से प्रभावित थी अरब कला। सुमेर की सभ्यता में पवित्र स्थानों को क्या कहा जाता था? तो जिगुरत कहा जाता था सुमेर की सभ्यता में पवित्र स्थानों को। सुमेर सभ्यता में प्रत्येक नगर में पुरोहित राजा होता था जिसे कहते थे तो पतेसी, जिसे क्या कहते थे? पतेसी। समुराई कौन थे? समुराई जापान के परंपरागत सैनिक वर्ग के जागीरदार थे। काबुकी प्राचीन जापानी नाट्य शैली है। ये दोनों ही चीज़ें आपको याद रखना है क्योंकि समुराई और काबुकी दोनों के बारे में पूछा जाता है। रोम का सबसे प्रसिद्ध इतिहासकार कौन था? तो टेसिटस, ये रोम का सबसे प्रसिद्ध इतिहासकार था। रोमन सम्राट जूलियस सीजर की कब और किसने हत्या की? तो पॉम्पी के अनुयायियों केसियस एवं छूटस ने 15 मार्च 44 ईसा पूर्व को जो रोमन सम्राट थे जूलियस सीजर, उनकी हत्या कर दी थी। किस वर्ष में वर्ष में किस अवधि में अफ्रीका, एशिया और यूरोप में अर्धस्थायी बस्तियां उत्पन्न हुई? तो दस हजार ईसा पूर्व। यूनानी सभ्यता कौन से वर्ष में विकसित हुई? करेक्ट आंसर हो जाएगा 800 ईसा पूर्व यूनानी सभ्यता विकसित हुई थी। मैक्सिको की मध्य घाटी में प्रमुख सभ्यता कौन सा है, कौन सी है जो 1000 ईस्वी से है? तो टोलटेक। कौन सी है ये सभ्यता? टोलटेक सभ्यता। गीजा का महान पिरामिड किस मिश्र के शासक के लिए बनाया गया था? तो ये बनाया गया था खुफू, या जिसे चीप्स के नाम से जाना जाता था, गीजा का महान पिरामिड उनके लिए बनवाया गया था। बेबीलोन सभ्यता के प्रमुख देवी देवता कौन से हैं? तो अन जो आकाश होते हैं, समस जो सूर्य सूर्य होते हैं, बेल जो पृथ्वी है, सिन चंद्रमा, निनंगल चंद्रमा की पत्नी और ईश्वर और मार्दुक, ये सभी बेबीलोन सभ्यता के प्रमुख देवी देवता हैं। लिरिक किसे कहते हैं? तो छोटी यूनानी कविताओं को लिरिक के नाम से जाना जाता है।
ओलंपिक खेल कहाँ एवं क्यों होते थे? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा यूनान में जीएस देवता के सम्मान में ओलंपिक खेल खेले जाते थे। विश्व में किस नदी के किनारे मिस्र की सभ्यता का उद्भव हुआ है? तो करेक्ट आंसर है नील नदी। ये क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछा जाता है। किस विद्वान ने कहा कि मिस्र नील नदी का वरदान है? तो हेरोडोटस ने कहा था कि मिस्र नील नदी का वरदान है। प्राचीन मिस्र का समाज कितने वर्गों में विभक्त था? तो ये तीन वर्गों में विभक्त था, ये आपको याद रखना है। मिस्र सभ्यता में किस फल को अधिक प्रयोग किया जाता था? तो सबसे ज़्यादा खजूर को प्रयोग किया जाता था मिस्र सभ्यता में। दक्षिण मिस्र में सूर्य की उपासना किस नाम से होती थी? तो होरस के नाम से सूर्य की उपासना की जाती थी दक्षिणी मिस्र में। किस सभ्यता में परलोकवाद को बहुत महत्व प्राप्त था? तो मिस्र की सभ्यता में परलोकवाद को बहुत अधिक महत्व प्राप्त था। मिस्र में आवागमन और यातायात का प्रमुख माध्यम थी तो वो थी नील नदी। किस प्राचीन राज्य की सैन्य शक्ति अत्यंत दुर्बल थी? तो मिस्र की जो सैन्य शक्ति है वो अत्यंत दुर्बल थी। मिस्र की प्राचीन लिपि हाइरोग्लिफिक में कितने चिन्ह थे? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा चौबीस, ट्वेंटी फोर चिन्ह थे। प्राचीन काल में प्राचीन काल में दजला और फरात नदियों के मध्य स्थित भूभाग को किस नाम से जाना जाता था? तो जाना जाता था मेसोपोटामिया के नाम से। किसके नाम से? मेसोपोटामिया के नाम से जाना जाता था। बेबोलियन समाज में उच्च वर्ग के लोग कहलाते थे, क्या कहलाते थे? अबीलम। अबीलम कहलाते थे बेबोलियन समाज में। किस प्राचीन सभ्यता के लोगों ने सुमेरियन किलाक्षर लिपि को अपनाया था? तो बेबीलोनिया की सभ्यता ने सुमेरियन किलाक्षर लिपि को अपनाया था। लेनिन, यहाँ पे लेनिन हो जाएगा। लेनिन के बाद आधिकारिक तौर पर सोवियत संघ का नेता कौन था? तो वो था जोसेफ स्टालिन। ये बहुत पूछा जाता है, आपको ये याद रखना है। किस सभ्यता में राजत्व में देवत्व की भावना प्रचलित थी? तो चीन की सभ्यता में ऐसा था कि जो राजत्व था उसमें देवत्व की भावना सम्मिलित थी। कुनाई चीहा नामक चित्रकार का संबंध किस चीनी राजवंश से था? तो ये हान राजवंश से संबंधित था। किस प्राचीन सभ्यता में प्रत्येक परिवार पूर्वजों की पूजा करता था? तो चीन की सभ्यता है उसमें प्रत्येक परिवार पूर्वजों की पूजा करता था। कौन सा आविष्कार प्राचीन चीन में हुआ है? तो पनचक्की, जलघड़ी, भूकंप लेखी यंत्र, इन सभी का आविष्कार प्राचीन चीन में हुआ है। अब बारी है लास्ट क्वेश्चन की, किस रोमन शासक ने जूलियन पंचांग का निर्माण किया? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा जूलियस सीजर के द्वारा, जो रोमन शासक थे उन्होंने जूलियनी पंचांग का निर्माण किया था। यहीं पर दोस्तों हमारे 100 क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। और किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए कमेंट करके ज़रूर बता दीजिए। आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।